नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, कोई भी नियम हो या फिर कोई भी बात हो जिससे सभी लोग 100% लोग संतुष्ट नहीं हो सकते, चाहे वो नियम की बात करें या दोस्तों किसी एक सिंगल एक पंक्ति की बात करें जिससे सभी 100% लोग संतुष्ट नहीं होते। तो दोस्तों उसी में से कुछ लोग जो संतुष्ट हो सकते हैं वो कौन है? तो दोस्तों प्रमोट Formula की अगर हम बात करें जो CBSE करने वाला है टेंथ के बारे में, तो उसमें दोस्तों जो Fail और सप्लीमेंट्री का जिनके चांस था, अच्छी तैयारी नहीं थी, तो उनको लाभ हो सकता है। दोस्तों कैसे क्या गणित है देखेंगे इस वीडियो में। कोरोना संक्रमण और लॉकडाउन विद्यार्थियों के परिणाम के नज़रिए से फायदेमंद बन पड़ा है। पहली से ग्यारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थी प्रमोट हो चुके हैं। उच्च तकनीकी और मेडिकल संस्थानों में बैक पेपर स्कीम लागू है। ऐसे में CBSE और अन्य प्रदेशों के माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में Fail और सप्लीमेंट्री का ग्राफ कम रहेगा क्योंकि एग्जाम ही नहीं होने वाले। CBSE की बारहवीं और राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की दसवीं, बारहवीं और उच्च जो जो दोस्तों एग्ज़ाम है कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के, तकनीकल तकनीकी टेक्निकल और मेडिकल विश्वविद्यालय और कॉलेज के जो दोस्तों सेमेस्टर और वार्षिक और प्रायोगिक यानी कि जो प्रैक्टिकल्स एग्ज़ाम्स हैं, ये परीक्षाएँ जून जुलाई या इसके बाद करानी है। विश्वविद्यालयों और कॉलेजों के विद्यार्थियों को प्रमोट अथवा पिछले वर्ष की तरह तृतीय वर्ष या स्नातकोत्तर अंतिम वर्ष की परीक्षाओं को लेकर विचार विमर्श जारी है, क्योंकि फर्स्ट सेकेंड ईयर को तो चलो प्रमोट कर लेंगे, हालांकि इस बार सेकेंड ईयर को नहीं करने वाले ऐसा लग रहा है, क्योंकि लगातार दो साल प्रमोट करना अच्छी बात नहीं कही जाती। लेकिन फाइनल और थर्ड ईयर के तो होने होने एग्जाम, तो उस पर विचार विमर्श चल रहा है। उच्च तकनीकी उच्च तकनीकी मेडिकल आयुष पॉलिटिकल जो पॉलिटेक्निक है दोस्तों उसमें, और कॉलेज और विश्वविद्यालयों के CBSE के और RBSE के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें दोस्तों हज़ारों विद्यार्थी Fail होते हैं प्रति वर्ष और हज़ारों की सप्लीमेंट्री आती है, तो उनके इस बार नहीं आएगी। और कोरोना संक्रमण और लॉकडाउन से विद्यार्थियों के परिणाम में फ़ायदा पहुंचा है। सत्र 2020-21 में CBSE केंद्रीय विद्यालयों और राज्यों के सरकारी और निजी स्कूलों में पहली से नौवीं ग्यारहवीं की कक्षा के विद्यार्थियों को प्रमोट किया गया है। CBSE तो दसवीं की परीक्षाएं रद्द कर विद्यार्थियों को प्रमोट कर चुका है, तो ये भी दोस्तों बहुत बड़ी बात है। बारहवीं की परीक्षाओं का जो है फैसला एक जून को होगा, जो मैंने आपको कहा कई सारे वीडियोज़ में कि पहला सप्ताह जो है बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। CBSE की सिर्फ बारहवीं की परीक्षाएं होंगी। राजस्थान और अन्य राज्यों के माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बकाया दसवीं बारहवीं की परीक्षाओं पर भी फैसला होना है, जिसमें इन कक्षाओं में ही विद्यार्थियों के Fail और सप्लीमेंट्री की संभावना ज़्यादा रहेगी दोस्तों। अब आईआईटी, आईआईएम विश्वविद्यालय, मेडिकल, आयुष, इंजीनियरिंग, लॉ और अन्य कॉलेज में जो वार्षिक और सेमेस्टर सिस्टम है उसमें किसी में न्यूनतम उत्तीर्णांक जो होते हैं, न्यूनतम जो आपके पासिंग मार्क्स होते हैं दोस्तों, वो नहीं आते हैं तो फिर बैक दी जाती है और विद्यार्थी अगली कक्षा सेमेस्टर में पदोन्नत होता है, लेकिन उसे बैक वाले पेपर भी देने ज़रूरी होते हैं। दोस्तों अब कई सारे अभ्यर्थी जो है दसवीं बारहवीं में वो पूछेंगे कि सर बैक और सप्लीमेंट्री में फ़र्क क्या होता है, तो बहुत नॉर्मल सा फ़र्क है। सप्लीमेंट्री और बैक की जो शुरुआत है, जो नींव है, वो तो सेम है, मतलब आपके उस विषय में न्यूनतम जो मिनिमम मार्क्स चाहिए, पासिंग मार्क्स जिसको बोलते हैं, वो नहीं आए, न्यूनतम अंक नहीं आए, प्राप्तांक नहीं है, तो आपकी सप्लीमेंट्री आ सकती, बैक आ सकती है। अब अंतर क्या है, जो टेंथ ट्वेल्थ की होती है वो सप्लीमेंट्री होती है, that means कि आप अगली कक्षा में प्रमोट नहीं होते, उससे पहले अलग से वो सप्लीमेंट्री एग्जाम कराए जाते हैं, आप पास करोगे तभी अगली कक्षा में जाओगे। तो ये तो हो गया सप्लीमेंट्री, जिसको पूरक परीक्षा बोलते हैं। अब दोस्तों दूसरी हो गई बैक, ये भी एक तरीके से पूरक ही है, लेकिन इसमें और उसमें अंतर ये है कि आपके चलो तीन सब्जेक्ट हैं, जैसे किसी की राजनीति, इतिहास, भूगोल है बीए फर्स्ट ईयर में, उसने उन तीनों में से एक या दो सब्जेक्ट में वो पास नहीं हो पाया तो वो अगली कक्षा में प्रमोट हो गया, सेकंड ईयर में आ गया। अब सेकंड ईयर के वो सारे पेपर देगा, साथ ही साथ जो फर्स्ट ईयर के उसके दो जो है पेपर्स प्रश्न पत्र जो बाकी रह गए, चाहे राजनीति चाहे इतिहास चाहे भूगोल, कोई भी एक या दो प्रश्न पत्र उसके बाकी रह गए, तो वो जो है फर्स्ट ईयर के जब एग्जाम होंगे अलग पारी में उसी साल सेकेंड ईयर वाले साल, तो उसमें वो भी एग्जाम उसको देने पड़ेंगे। यानी कि सेकेंड ईयर में उसके अगर छः एग्जाम होने हैं तो छः प्लस दो वो आठ होंगे। तो ऐसे करके दोस्तों बैक की कहानी और सप्लीमेंट्री का मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों गणित देखें फेल और सप्लीमेंट्री का तो क्या रहता है, CBSE में डेढ़ लाख से पौने दो लाख अभ्यर्थी, माफ़ कीजिएगा विद्यार्थी जो हैं वो दोस्तों फेल होते हैं प्रति वर्ष। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में सवा लाख के तकरीबन होते हैं। राजस्थान की सरकारी या निजी स्कूलों में ढाई से तीन लाख जो विद्यार्थी वो फेल होते हैं। केंद्रीय और राज्यों के विश्वविद्यालयों में भी जो है ढाई से पाँच लाख विद्यार्थी फेल होते हैं। तो उनको, उनके लिए जो ये प्रमोट Formula जो है वो फ़ायदेमंद है। जैसे मैंने कहा सबको संतुष्ट नहीं कर सकते, तो इससे असंतुष्ट कौन होंगे, जो मेहनती है 80, 90, 95 वाले जो अभ्यर्थी हैं वो इससे बड़े असंतुष्ट चलेंगे कि सर हमारे से ज़्यादा आ रहे थे, बट उनको संतुष्ट करने का भी रास्ता सरकार के पास है। वो ये सारी जो ये पेंडेमिक की सिचुएशन है, कोरोना संक्रमण की, इसके बाद जब स्थितियाँ सामान्य हो जाएंगी तो उनके लिए एग्ज़ाम रखे जाएंगे, तो एग्ज़ाम दे के आप अपने ओरिजिनल नंबर भी बता सकते हैं, ओरिजिनल प्राप्तांक पा सकते हैं, तो ये अच्छी बात है। अब इसमें अलग अलग जो कुलपति है जयनारायण विश्वविद्यालय जोधपुर के, वो क्या कह रहे हैं, पीसी त्रिवेदी जी, वो कह रहे हैं कि पिछले साल प्रथम द्वितीय वर्ष में विद्यार्थी प्रमोट हुए थे, इस साल दो घंटे का पेपर और साठ प्रतिशत प्रश्न ही करने हैं तो पास होने में कोई दिक्कत नहीं होगी। फेल और सप्लीमेंट्री का ग्राफ तो वैसे ही कम ही रहता है। और बात करें प्राचार्य इंजीनियरिंग कॉलेज अजमेर के डॉक्टर रेखा मेहरा जी हैं, वो क्या कह रहे हैं देखिए कि तकनीकी संस्थानों में सेमेस्टर परीक्षाओं में बैक सिस्टम लागू है, तो इसमें भी कोई निश्चित तौर पर पास ही होंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो पास होना बड़ा आसान है, बट ओरिजिनल मार्क्स जो होते हैं वो लाना बड़ा मुश्किल है। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट आएगी अपने CBSE, RBSE, Rajasthan के कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ के एग्ज़ाम के संबंधित, जो कि पहला सप्ताह महत्वपूर्ण है जून का, तो उसके बारे में दोस्तों मैं आपको अपडेट देता रहूँगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।